Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today science. हम लोग Science में आज जानेंगे nutrition in living organism plants. ये जो टॉपिक होगा ये आने वाले जो bpsc बिहार जो सुपर टेट के एग्ज़ाम है वहाँ से जनरल Science के क्वेश्चन, केमिस्ट्री, physics और बायो से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। सो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखकर अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो हम लोग जान लें nutrition in living organisms के बारे में, ठीक है। यहाँ सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन के बारे में, यानी स्वपोषी पोषण, ठीक है। पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं। पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं। Mode of nutrition in which organism prepare their own food, यानी ऑटोट्रॉपिक क्या होता है न्यूट्रिशन? ऑल ग्रीन प्लांट्स, इसमें जितने भी हरे पौधे होते हैं वो इसमें आते हैं, ठीक है। जितने भी हरे पौधे होते हैं वो किसमें आते हैं? ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन में, ठीक है। आप समझ रहे हैं, इन बातों से परिचित हो रहे हैं। आप आगे जान लें। आगे है क्लोरोफिल। अब ये क्लोरोफिल क्या होता है, इसे भी आप गौर करें, मैं एक एक करके आपको बताऊंगा। क्लोरोफिल पौधों की पत्तियों में हरा रंग मौजूद होता है जिसे हम क्लोरोफिल कहते हैं। Green pigment present in the leaves of plants. जो क्लोरोफिल होता है वह क्या होता है, देखिए इसको हम फूड फैक्ट्रीज भी कहते हैं। क्लोरोफिल को हम क्या कहते हैं? Food factories. It help to leaves to capture the energy of the sunlight. This energy is used in the plant to synthesize their food using carbon dioxide and water. इसको हम लोग फोटोसिंथेसिस भी कहते हैं। अब देखिए जो पत्ते हैं ना, ये पत्तों में क्या होता है, मान लीजिए यहाँ पर सूर्य है, यहाँ पर क्या है, ये सनलाइट है, ठीक है। अब यहाँ क्या है, ये पत्ते क्या कर रहे हैं, इसे भी आप गौर करें, यह ऑक्सीजन को ऑक्सीजन को क्या कर रहे हैं, इज रिलीज कर रहे हैं, ठीक है। ये ऑक्सीजन को क्या कर रहे हैं, रिलीज कर रहे हैं। ये पत्ते जो है, ये आप देखिए पत्तों को, ठीक है, ये ऑक्सीजन को क्या कर रहे हैं, रिलीज कर रहे हैं, ठीक है। और ये ऑक्सीजन को जब रिलीज कर रहे हैं तो यहाँ क्या हो रहा है, इसे भी आप गौर करेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, यहाँ क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड। ये कार्बन डाइऑक्साइड इन पत्तों में देखिए, ये क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड, ये जो मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है। और इन्हीं पत्तों में और क्या हो रहा है, अब आप एक और गौर करेंगे, इन पत्तों में क्या हो रहा है, जो ग्लूकोज होते हैं, देखिए आप कॉन्सेप्ट को समझते जाइए, अगर आपने कॉन्सेप्ट समझा ना तो आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आएंगे उसे आप सॉल्व कर देंगे, फॉर्म्ड होते हैं। हमने बताया, देखिए ये तो यहाँ पर जो हमने बताया आपको, ये मान लीजिए सनलाइट, अब यहाँ रेज आ रहा है, सनलाइट का रेज आ रहा है, तो पहले क्या हो रहा है, तो ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है, मैंने आपको बताया। उसके बाद क्या आ रहा है, ग्लूकोज फॉर्म्ड हो रहा है, उसके बाद क्या आ रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म हो रहा है, तो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर, ठीक है। उसके बाद sunlight by carb chlorophyll, carbohydrate plus oxygen, carbohydrate glucose को कहते हैं, ग्लूकोज क्या हो रहा है यहाँ फॉर्म्ड हो रहा है, ठीक है ना। तो इस तरह से क्या होता है, फोटो यानी लाइट से सिंथेसिस यानी कंबाइंड, फोटो मतलब लाइट, देखिए फोटो का मतलब क्या होता है, लाइट, ठीक है। और एक चीज गौर कीजिएगा, यहाँ पर एक शब्द होता है सिंथेसिस। सिंथेसिस का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, आप गौर करें, इसका मतलब होता है कॉम्बाइन। सिंथेसिस का मतलब क्या होता है, कॉम्बाइन। यानी होता क्या है इसमें, as it is take place in the presence of sunlight, this process can be written in the form. अब जैसे प्रोसेस मैंने बताया, तो पहले कार्बन डाइऑक्साइड होगा, प्लस वाटर होगा, प्लस सनलाइट बाई क्लोरोफिल होगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद कार्बो होगा, कार्बोहाइड्रेट प्लस ऑक्सीजन होगा। यानी सी सिंबल क्या बता रहा है? कार्बन डाइऑक्साइड का। डब्ल्यू सिंबल क्या बता रहा है? वाटर का। एस क्या बता रहा है? सनलाइट का। सी एच क्या बता रहा है? क्लोरोफिल का। सी ए बी ओ कार्बोहाइड्रेट क्या बता रहा है? ग्लूकोज का। और ओ क्या बता रहा है? ऑक्सीजन का। तो इस तरह से आप देख सकते हैं ये इक्वेशन होता है क्लोरोफिल का, ठीक है, आप इसे याद कर लेंगे। Green pigment present in the leaves of plants. अब हम लोग जान लें हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन क्या होते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं विषमपोषी, विषमपोषी पोषण। इसे भी आप गौर करेंगे। इसमें कौन-कौन आते हैं? इसमें आते हैं, एग्जाम्पल को आप जान लें, इसमें आते हैं animals, man, non green plants, non green plants. देखिए आप गौर करेंगे, विषमपोषी में पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते, वे अपना भोजन पौधों या जानवरों दोनों से प्राप्त करते हैं। इसमें कौन कौन से एग्जाम्पल होंगे? एनिमल्स आएंगे, उसके बाद मैन आ जाएगा, उसका नॉन ग्रीन प्लांट्स आ जाएंगे। फिर से आप गौर करें, पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते, वे अपना भोजन पौधों या जानवरों दोनों से प्राप्त करते हैं, जिसे हम लोग हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन कहते हैं। Mode of nutrition in which organism do not prepare their own food, they derive their food from plants और एनिमल्स। ठीक है, एनिमल्स यहाँ गौर करें, बोथ, यहाँ क्या है? बोथ है। अब देखिए इसमें और भी आते हैं, जैसे कि इसमें स्पैरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में आता है फंगी, मशरूम, ठीक है। उसके बाद पैरा, पैरासिटिक न्यूट्रिशन में आता है डोडर, होलोजोनिक न्यूट्रिशन में आता है एमोबा, ह्यूमंस, ठीक है। एक एक करके आपको बताया जाएगा। आप आगे जाने, होस्ट क्या होता है? बायो में एक वर्ड है होस्ट। वे जीवित जीव जिनसे परजीवी अपना भोजन प्राप्त करते हैं उसे होस्ट कहते हैं। The living organism from which a parasite derive its food. अब ये पैरासाइट कैसे डिराइव करते हैं अपने फूड्स को, इसे भी आपको समझनी पड़ेगी। जैसे देखिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल हम दे रहे हैं, C U S C U T A, Cuscuta, इसके प्रोनाउंस को आप देख लेंगे। Derives nutrition from some other living organism, ये किस पर डिपेंड रहता है? दूसरों पर डिपेंड रहता है, ठीक है। या आप कह सकते हैं झाड़ियां जो होती है किसकी, डोडर की, सॉरी यहाँ पर थोड़ा देख लें एक बार फिर से मैं लिख दे रहा हूँ, C U S C U T A, ठीक है। और एक होता है D O double D E R, ये बुश होता है यानी झाड़ियां होती हैं, ठीक है। ये क्या होता है, देखिए some plants can not synthesize their own food, बहुत से पौधे अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते, because they do not certain chlorophyll, क्योंकि उनमें क्लोरोफिल नहीं होता है। Such plant depend on food produced by other plants, their mode of nutrition is therefore heterotrophic. उसे जैसे एक प्लांट हो गया क्यूस्कूटा, जिसको एमरबेल या डोडर कहते हैं, can be observed as the yellowish thread, इसके लाल लाल पीले पीले क्या होते हैं, धागे होते हैं, लाइक स्ट्रक्चर विदाउट लीव्स, बिना पत्तों के, growing on the plants. Cuscuta क्या होता है, पैरासाइट होता है, derive its nutrition from सब अदर लिविंग ऑर्गेनिज्म पर वो डिपेंड करता है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, होस्ट बोलते हैं। वे जीवित जीव जिनसे परजीवी अपना भोजन प्राप्त करते हैं उसे क्या कहते हैं, होस्ट कहते हैं, यानी क्यूस्कूटा और डोडर बुश, ठीक है। अब इसके उच्चारण को देख लेंगे, एडजस्ट कर लेंगे, आप आगे जाना। अब आता है न्यूट्रिशन क्या है। आप न्यूट्रिशन सबसे तो बायो में परिचित होंगे, न्यूट्रिशन हम लोग किसे कहते हैं और न्यूट्रिशन होता क्या है, इसे भी हम लोग गौर करेंगे। प्रक्रिया जीव जीविकोपार्जन द्वारा भोजन प्राप्त करना और उसका उपयोग करना nutrition. The process organism of obtaining and utilizing food by living. हम न्यूट्रिशन प्राप्त करते हैं, हम पौधों से भी न्यूट्रिशन करते हैं। Process obtaining and utilizing food by living organism, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म से जो हम फूड प्राप्त करते हैं वह क्या होता है, वह न्यूट्रिशन होता है, ठीक है। आप समझ रहे हैं, इन बातों से परिचित हो रहे हैं आप, ओके। तो न्यूट्रिशन आप जान गए, आप होस्ट भी जान गए, होस्ट किसे कहते हैं, आपने क्लोरोफिल जानी, ठीक है, आपने क्लोरोफिल भी तो जानी। Nutrition are taken in through their food by living organism and are utilized in their bodies. This process of obtaining, utilizing food by organism, इसे न्यूट्रिशन कहते हैं। इसमें क्या होता है, फूड हैबिट्स होते हैं, हम फूड को प्राप्त करते हैं, फूड में हम देखते हैं कि उसमें कितना कैटेगरीज है, इस कैटेगरीज को फूड का देखते हैं हम, उसमें कितना एनर्जी मिल रहा है हमें, कितना हमें पोषण मिल रहा है, यही क्या होता है, उसमें विटामिन कितना है, प्रोटीन कितना है, कार्बोहाइड्रेट कितना है, मिनरल्स कितने हैं, तो ये सब किस में आते हैं, न्यूट्रिशंस में आते हैं। आप जान लीजिए परजीवी पोषण, पोषण की अवधि जिसमें गैर हरे पौधे अन्य जीवित जीवों पर रहते हैं, ठीक है, और उससे उनसे अपना भोजन प्राप्त करते हैं।
इसको पैरासिटिक न्यूट्रिशन कहते हैं। इसमें क्या होता है, एक जीव दूसरे जीव पर क्या करता है, डिपेंड होता है। एक जीव दूसरे जीव पर क्या होता है, इसमें डिपेंड होता है, ठीक है। उसे हम लोग क्या बोलते हैं, तो उस जीव को हम लोग कहते हैं mode of nutrition in which non green plants live on other living organism and obtain their food from them, obtain their food from them, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग क्या कहते हैं इसे, इसे हम लोग कहते हैं परजीवी पोषण। ओके, अब आता है फोटोसिंथेसिस। फोटो का मतलब होता है लाइट, देखिए इसका मतलब हो गया लाइट और सिंथेसिस का मतलब होता है कॉम्बाइन। देखिए फोटो का मतलब हो गया लाइट, इसे आप गौर करें, फोटो का मतलब क्या हो गया लाइट, और सिंथेसिस का मतलब क्या हो गया combine. The process through which green plants prepare their own food, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस क्या होता है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था किस तरह से क्लोरोफिल होता है, किस तरह से carbon dioxide, water, sunlight, chlorophyll, carbohydrate, oxygen मिलकर फोटोसिंथेसिस की प्रक्रियाएं कहते हैं। फोटोसिंथेसिस को leaves are called food factories. Synthesis, synthesis is food of plants occur in their leaves, ठीक है। तो वह प्रक्रिया जिसके माध्यम से हरे पौधे अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, फोटो का मतलब लाइट और सिंथेसिस का मतलब कॉम्बाइन। सिंथेसिस का मतलब क्या होता है, इसे हम लोग बोलते हैं photosynthesis. It help to leaf to capture the energy of the sunlight. This energy is used by the plants of synthesis their food using carbon dioxide and water. This process is called photosynthesis. Okay, आप आगे जान लें सेप्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन क्या होता है, इसे भी आप गौर करें। इसमें कौन कौन से आते हैं, देखिए इसमें आता है फंगी, उसके बाद आता है मशरूम, ठीक है, ये आता है, उसका ब्रेड मोल्ड, सम बैक्टीरिया। ये किसमें आता है, सेप्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन में। फंगी आता है, मशरूम आता है, ठीक है, ये किसमें आते हैं, ये आते हैं आपके सेप्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन में आते हैं। Mode of nutrition which some plants feed on dead and decay sorry decaying matter. मृतोजीवी पोषण, पोषण की वह जिसमें कुछ पौधे मृत और सड़ने वाले पदार्थ खाते हैं। कुछ पौधे क्या करते हैं? सड़ने वाले पदार्थ खाते हैं, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? फंगी हो गए, मशरूम हो गए। ब्रेड में देखिएगा फंगी लग जाता है, आपने गौर की होगी, ब्रेड में क्या होता है? फंगी, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं जो ये क्या होता है, देखिए सैप्रोस का मतलब होता है रोटेन और ट्रॉफिक्स का मतलब होता है फूड। इसे भी हम थोड़ा कर दें। सैप्रो का मतलब क्या होता है? R O double T E N, और इसका मतलब क्या होता है? ट्रॉफिक भी हम अलग कर दें, इसका मतलब क्या होता है? फूड। अब आप समझ गए, यानी जो सड़े गले, sapro means rotten, trophic means food. Saprotrophic nutrition is the process in which organism feed on dead and decaying matter. The food gets digested outside the cell, sometime even outside the body of the organism. This type of digestion is called extracellular digestion. इसे हम लोग Rhizopus, bread mould, mucor, pin mould, yeast, yeast आपने देखा है, मशरूम, ये सब बहुत से बैक्टीरिया हैं जो क्या कहते हैं, पोषण की अवधि जिसमें कुछ पौधे मृत और सड़ने वाले पदार्थ खाते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं? Saprotrophic mode of nutrition. Okay, आप समझ रहे हैं? ओके ओके, आपने यूनिट कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।